भारतिय कप्तान रोहित सर्मा की दमदार सुरुवात के दम पर भारत ने एसिया कप ग्रूप ए मैच में बुद्वार 19 सितंबर को अपने चीर प्रतिद्वंदी पाकिस्तान को 126 गेंसेश रहते हुए आठ विकेट से करारी सिकस्ते थी टास हारकर पाकिस्तान ने पहले बल्लेबाजी की लेकिन भारतिय गेंदबाजों के सामने ज्यादा देर नहीं टिक पाए इसके बाद बल्लेबाजी करने उत्री टीम इंडिया के कप्तान रोहित सर्मा और सिखर धवन ने आते ही अपने रंग दिखाने शुरू कर दिये इस टैंड्स में रोहित सर्मा की पतनी रितिका सज्दे भी मौझूद थी जिनके रियेक्शन को कैमरे में अलग-अलग कैद किया गया है बता दियें कि कप्तान रोहित सर्मा ने संदार 52 रंणों के साथ अर्थ सतक लगाया वहीं सिखरधावन अपने अर्थ सतक से चुक गए और 46 रंग बना कर आउट हो गए भारतिय सलामी जोडी ने सतर्क सुरुवात की पहले 6 ओवर में केवल 17 रंग बने और वहीत समझ गए कि अगर यह इस्थिती बरकरार रही तो दबाव बढ़ता जाएगा उन्होंने मुहमद आब आमीर पर 24 लगाये हाथ फोले और फिर अगले ओबर में उस्मान खान पर दो छक्के लगाकर भारतिय समर्थकों को खुस कर दिया और साथ ही खुस कर दिया अपनी पतनी रीतिका को नेक्स्ट राइन इस्पोर्ट से वरुन की रिपोर्ट